Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 5 और इसके आगे। आ, ये अपना है brain teasers unit 10 averages. Okay, और इसके पहले के जो क्वेश्चन है ये लोग पिछले वीडियोज में सॉल्व कर लिए थे, वो सब वीडियोज़ का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिलेगा। ओके, चलिए हम लोग देखेंगे क्या कहता है क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है the average age of 3 brothers is 15 years. Okay, ये देखिए 15 इयर्स क्या है ना, एवरेज एज है। कितने ब्रदर्स हैं? तो 3 ब्रदर्स हैं। ओके, हम लोग को क्या बोला गया आगे, if the age of 2 brother is 15 years and 12 years, find the age of the third brother. Okay, तो इसमें से 3 ब्रदर्स हैं, इसमें दो जो ब्रदर है उसका एज हम लोग को दिया हुआ है। कहता है थर्ड ब्रदर का एज क्या होगा। तो हम पहले यहाँ पे एवरेज जो दिया हुआ है वहाँ से हम निकालेंगे sum of ages of 3 brothers. Okay, देखिए 3 ब्रदर्स हैं और उसका एवरेज क्या है, 15 इयर्स। तो हम लोग सम कैसे निकालते हैं, तो सम निकालने के लिए हम लोग एवरेज को मल्टीप्लाई कर देते हैं, कितने नंबर्स हैं या कितने यहाँ पे ब्रदर का केस है, तो हम ब्रदर से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना, 3 ब्रदर्स है। तो हम लिखेंगे 15 इंटू 3। ओके, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, 45 ईयर्स। आप देख लीजिए ये 45 ईयर्स आ गया sum of ages of 3 brothers. Okay, अब हमको निकालना है जो थर्ड ब्रदर है उसका एज क्या होगा। तो हम लिखेंगे age of third brother. Okay, तो एज ऑफ थर्ड ब्रदर क्या होगा, तीनों ब्रदर का एज है 45 ऐड करने के बाद इसमें से दो ब्रदर का जो एज है उसको माइनस कर देंगे ऐड करके। ओके, तो आप देखिए ये है हमारे पास 15 और दूसरा है, अ, 12। ओके, तो 15 इयर्स और 12 इयर्स को आप ऐड कर लीजिए, आपको क्या मिल जाएगा, 27 इयर्स। तो इस 27 ईयर को आप माइनस कर दीजिए। ओके, आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पे, 18 इयर्स। ओके, तो ये जो 18 इयर्स आ गया ना, ये एज हो गया किसका, थर्ड ब्रदर का। क्वेश्चन नंबर 6 है हमारे पास, the heights of 4 members of a family are 1 metre 60 centimetre. Okay, दूसरा जो मेंबर है उसका हाइट क्या है, 1 मीटर एंड 50 सेंटीमीटर। ओके, तीसरा मेंबर का हाइट है 1 मीटर 10 सेंटीमीटर, चौथा मेंबर का हाइट है 1 मीटर 16 सेंटीमीटर रिस्पेक्टिवली। ओके, ये दे दिया है, 4 मेंबर्स हैं यानी 4 सदस्य हैं फैमिली में और उसका हाइट दिया हुआ है चारों का। फिर कहता है find the average height of 1 member of the family, यानी एवरेज निकालना है हमको। तो पहले हमको सम निकालना पड़ेगा। ओके, जो कि हम लोग जानते हैं फॉर्मूला है अपना। पहले एवरेज निकालने के लिए क्या करते हैं हम लोग, सम करते हैं और फिर जितने हैं उससे हम डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे जो मेरा दिया हुआ है, आ, 1 मीटर एंड 60 सेंटीमीटर, इसको हम कैसे लिखेंगे, 1 मीटर एंड 60 सेंटीमीटर, इसको हम लिख सकते हैं one point sixty, one point six zero centimetre, okay, one point six zero metre, ये ध्यान दीजिए। फिर इसी तरह से हमारे पास है 1 मीटर, 1 मीटर एंड 50 सेंटीमीटर, हम इसको कैसे लिखेंगे, इसको हम लिख सकते हैं 1.50 मीटर, ओके। तो ये शॉर्ट हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि हम जो लिख रहे हैं ना, हम शॉर्ट में लिख रहे हैं, अब इसको हम आगे ऐड कर लेंगे। तो हम क्या लिखेंगे, sum of, sum of heights. पहले हमारा क्या होगा, सम ऑफ हाइट्स। तो हम लोग लिखेंगे average height equal to sum of height divide by number of members, okay. तो चलिए हम यहाँ पे एवरेज हाइट निकाल लें। तो पहले सम ऑफ हाइट करना पड़ेगा। तो पहला हाइट क्या है, 1 मीटर 60 सेंटीमीटर, तो इसको हम क्या लिखेंगे, 1.60 मीटर, क्लियर। फिर इसमें हम ऐड करेंगे 1.50 मीटर, ओके। फिर आगे हमारे पास 1.10 मीटर और लास्ट में है 1.16 मीटर, ओके। ये हो गया। हम डिवाइड करेंगे, किससे डिवाइड करेंगे, 4, चूँकि मेंबर्स कितने हैं, 4 मेंबर्स हैं, ओके। अब ऐड करना है तो ऐड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं ना, कॉलम मेथड का यूज करते हैं ताकि हम लोग का, आ, मिस्टेक ना हो, ओके। तो आइए हम यहाँ पे कॉलम मेथड का उपयोग कर लेते हैं। तो देखिए हम पहले क्या नोट करेंगे, पहले नोट करेंगे 1.60, फिर 1.50, फिर 1.10, फिर 1.16, ओके। चलिए ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे 6 आ गया है, 5 6 11 11 और ये 12 13 का 3 लिखिए, पॉइंट आ जाएगा यहाँ पे और 1 कैरी हो गया, इसको आप यहाँ पे रख लीजिए, ओके। अब ऐड कर लीजिए 1 plus 1 that is 2, 2 और ये 3 हो गया हमारे पास, दैट इज़ 5 हो रहा है, ओके। तो 5.136 हो रहा है, तो हम क्या लिखेंगे 5.36 और डिवाइड बाय 4, इतना क्या आएगा ना मीटर, ओके। चलिए अब हमको डिवाइड करना है, तो डिवाइड करने के लिए हम लोग सब जानते हैं कैसे डिवाइड करना है। तो डिवाइड करने के लिए फिर हम लिखेंगे यहाँ पे 5.36, ओके लिखें। अब डिवाइड करना है किससे, 4 से। चलिए 4 से हम डिवाइड कर लें, तो 4 का टेबल 1 टाइम ले लें, ओके। तो हमको क्या मिल जाएगा यहाँ पे, 4 मिल जाएगा। माइनस कर लिए, 1 आ गया, ये 3 आ गया नीचे, और ये जो डेसिमल है ये डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा। चलिए 13 हो गया। अब 4 का टेबल कितना टाइम, 3 टाइम, तो 4 3 जो 12 हो गया, फिर माइनस कर लीजिए आपको 1 मिल जाएगा, फिर यहाँ पे 6 आ जाएगा नीचे, ओके, 6 आ गया नीचे। अब देखिए आ, कितना टाइम है, 4 का table 4 times that is 16, तो ये हमको क्या मिल गया, 0, ओके। तो हमारा यहाँ पे डिवीजन हो गया। तो रिजल्ट क्या आ गया, ये रिजल्ट क्वोशिएंट आ गया हमारे पास, आ, 1.36, ओके। तो ये हमारा आंसर हो गया वन पॉइंट, ये वन पॉइंट थ्री फोर आया। ओके, तो वन पॉइंट थ्री फोर अपना क्या हो गया मीटर में आंसर। ये क्या हुआ, ये हो गया average height of one member, average height of one member in the family. Clear है, बहुत ईजी था, हम लोग सॉल्व कर लिए। ओके, क्वेश्चन नंबर 7 है, कहता है in a school the number of girls and boys in 3 classes are given below. Okay, ये दिया हुआ है हम लोग को। तो पहला क्लास क्या रखिए, एल के जी है। ओके, और इसमें से कितने गर्ल्स हैं 24 और बॉयज़ कितने हैं तो 34। फिर हमारे पास है यूकेजी, यूकेजी में कितने गर्ल्स हैं तो 26 और बॉयज़ कितने हैं 38। फिर स्टैंडर्ड 1 यानी क्लास 1 में आ, कितने गर्ल्स हैं 28 और बॉयज़ कितने हैं 39। अब हम लोगों से क्या क्वेश्चन किया गया है, क्वेश्चन यहाँ पे हमारे पास देखिए, क्वेश्चन कहता है फर्स्ट में find the average a number of girls in a class. तो एक क्लास में कितने गर्ल्स हैं, है ना, ये find the average, average number of girls निकालना है इन अ क्लास। तो जितने गर्ल्स हैं सभी को हमको ऐड करना पड़ेगा और चूँकि 3 क्लासेस हैं तो 3 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो आइए हम इसको यहाँ पे कर लेते हैं। ओके, तो हम पहले क्या लिखेंगे ना, हम लिखेंगे फर्स्ट नंबर, ये नंबर। ओके, चलिए पहले यहाँ तो हम सॉल्यूशन लिख लें। ओके, लिखते हैं सॉल्यूशन। चलिए अब हम लिखेंगे फर्स्ट में average, average number of girls in a class. तो ये क्या हो जाएगा, हमको ऐड करना पड़ेगा, average number of girls in a class लिखना है। तो टोटल गर्ल्स कितने हैं आपको ऐड करना पड़ेगा। तो फोर्टी, ट्वेंटी फोर है, दूसरा है 26 और तीसरा है 28। और कितने क्लासेस हैं तो 3 क्लासेस, तो 3 से आप डिवाइड कर लीजिए। ओके, तो अब आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। तो आप ऐड कीजिए, ऐड करेंगे तो यहाँ पे 24 प्लस 26 ये हो गया 50, 50 प्लस 28 that is 78। Okay, 78 by 3। अगर आपको ऐड करने में परेशानी है तो आप कॉलम वाइज लिखेंगे। ओके, और आप ऐड करेंगे तो आपको कभी परेशानी नहीं होगी। ओके, आप देखिए 78 हो जाता है ऐड करने के बाद। 3 से आप डिवाइड कर लीजिए तो आपको क्या मिलेगा, 3 का टेबल 2 टाइम्स पढ़ लीजिए, आपको 6 1 यहाँ पे बच जा रहा है आपका, तो 18 हो गया। थ्री सिक्स जा, थ्री सिक्स जा कितना हो गया 18। तो इसका मतलब हो गया 26 क्या हो गया गर्ल्स, तो हम यहाँ लिख सकते हैं 26 गर्ल्स। ओके, तो एवरेज नंबर ऑफ गर्ल्स निकल गया वन क्लास में, एक क्लास में। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे है, कहता है find the average number of boys in a class. Same होगा, सेम प्रोसेस होगा। ओके, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे बी नंबर पे तो नंबर ऑफ बॉयज़ को आप ऐड कीजिए, कितने हो जाएंगे, 34 प्लस 38 प्लस 39, और कितने क्लासेस हैं, 3 क्लासेस, 3 से डिवाइड कर लीजिए। फिर आपको ऐड करना है, कॉलम मेथड में लिखिए 34, 38, 39, ओके, ऐड कर लीजिए, आपको क्या मिलेगा, देखिए आपको मिलेगा 8 plus 4 that is 12, 12 plus 9 that is 21, carry over 2, okay, 2 3 5, 5 3 8, 8 3 11, यानी 111, ओके। तो, तो चलिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे अब 111 डिवाइड बाय 3। बताइए आप डिवाइड करेंगे तो आपको क्या आंसर आएगा, आपको ये 3 से डिवाइड हो जाएगा, ओके। आप देख लीजिए, तो 3 का टेबल आप पढ़िए 3 टाइम्स, तो आपको क्या मिलेगा, 9, बचेगा क्या, 2, 21, 3 7 जा 21, ओके। तो 37 क्या हो गए, बॉयज़ हो गए, ओके। एक, एक क्लास में कितना हो गया, तो 37 एवरेज निकल गया, एवरेज नंबर ऑफ बॉयज़ आ गया है, ओके। चलिए अब हमारे पास है, आ, ये क्वेश्चन नंबर सी है, कहता है find the total number of students in all 3 classes. Total number of students यानी कि गर्ल्स और बॉयज़ दोनों का जो टोटल है कि वो कितना होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो हम लिखेंगे number of girls plus number of boys. तो नंबर ऑफ गर्ल्स, गर्ल्स के कितने हैं टोटल 78, देखिए आप यहाँ से है ना, टोटल कितने हैं 78, ओके। तो आप यहाँ पे लिखिए 78 गर्ल्स हो गए, बॉयज़ कितने हैं 111, ओके। आप ऐड कीजिए दोनों को, आपको क्या मिलेगा, आपको मिल जाएगा यहाँ पे, आप कॉलम मेथड में आ जाइए, 1 1 और 78, चलिए 9 हो गया ऐड करने पर, और यहाँ पे 8 और ये 189, 189 स्टूडेंट्स, ओके। ये हमारे पास आ गए टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे है, what is the average number of students in a class. What is the average number of students in a class. Number of students पूछा गया है, एवरेज क्या है एक क्लास में, तो total student divide by, uh, total classes कितने हो गए, तो 3 क्लासेस है, ओके। तो हम आइए हम यहाँ पे कर लें, तो हम लिखेंगे डी नंबर पे, डी नंबर पे लिखेंगे average number of students in a class equal to total students कितने हो गए 189 स्टूडेंट्स, और टोटल कितने क्लासेस हैं, 3 क्लासेस हैं, standard L K G, U K G and 1, okay. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 3 से डिवाइड कर लेंगे। अब देखिए 3 से डिवाइड करने के लिए हम लोग को आता है ना, हम लोग जान रहे हैं, अ, ऐसे हम तो डायरेक्टली डिवाइड कर सकते हैं। देखिए 3 6 जा हो गया 18 और 3 3 जा हो गया, nine. Okay, तो आप अगर ऐसे डिवाइड नहीं कर पा रहे हैं तो आप इसको ऐसे लिख लीजिए और डिवाइड कीजिए। थ्री यहाँ पे लिखिए और वन एट नाइन लिखिए। थ्री का टेबल सिक्स टाइम पढ़िए, आपको क्या मिलेगा एटीन। माइनस कीजिए, कैंसिल आउट हो जाता है, नाइन आपका नीचे। ओके, अब थ्री का टेबल कितना टाइम्स, थ्री टाइम्स, तो आपका नाइन आएगा, रिमाइंडर जीरो। ओके, देख लीजिए रिमाइंडर जीरो हो गया। तो इस कंडीशन में आपका क्या आ गया क्वेश्चन सिक्सटी थ्री। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे सिक्सटी थ्री स्टूडेंट्स। ओके, ये हमारे पास क्या आ गया ना, average number of student in a class. तो इस तरह से हम यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं ब्रेन टीजर के सारे क्वेश्चंस को, कंप्लीट हो जाता है। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.